और ये तीन अलग अलग तरह की शीप है तो इनसे अलग अलग कलर की वुल मिल जाएगी मेरे को। तो उसकी चार्जिंग स्टार्ट हो गई है, यहाँ पे लाइट जल गई है मतलब चार्ज होना स्टार्ट हो गया है। काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही थी तो खाना डालते ही खाना खाने के लिए आ गया। खाया इसने थोड़ा सा ही है और लग तो काफ़ी ज़्यादा सही रही है देखने में। वेलकम है FARMING SIMULATOR की एक बिल्कुल नई वीडियो में, और वैसे तो FARMING SIMULATOR की काफ़ी सारी वीडियो पहले आ चुकी हैं, बट ये वीडियो बिल्कुल नई है। और ये वीडियो बिल्कुल नई इसलिए है क्योंकि अपना FARM अब पहले जैसा नहीं रहा है और FARM की लुक पूरी बदल चुकी है। और मैंने सारी चीज़ों को प्रॉपरली रीअरेंज कर दिया है और जो है काफ़ी सारी नई चीज़ें भी अपने FARM पे लगाई है। और जिन्होंने पहले वीडियोस देखी होंगी उनको यहीं से देख के समझ में आ गया होगा कि लुक जो है चेंज हो चुकी है और क्या क्या चेंजेस हुए हैं। कुछ चेंजेस तो यहीं से दिख रहे होंगे, जैसे ट्रीज यहाँ पे नए आ चुके हैं। तो एक बार यहाँ से गेट खोलता हूँ और दिखाता हूँ FARM की नई लुक। तो यहाँ पे देखते ही समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे क्या चेंज हुआ है। तो यहाँ पे पहले जो है ग्रीन हाउस लगे हुए थे, तो सारे ग्रीन हाउस यहाँ से मैंने हटा दिए हैं और उनको दूसरी जगह मैंने पहुँचा दिया है। और बाकी पूरे FARM की प्रॉपर लुक दिखाने से पहले मैं एक बार ऊपर से एरियल व्यू दिखा देता हूँ, तो समझ में आएगा कि FARM कितना बदल चुका है। तो यहाँ से मैं एरियल व्यू दिखाता हूँ और समझ में आना शुरू हो गया कि FARM पे कितने सारे चेंजेस हो चुके हैं। और ये पहले अपना FARM हाउस वहाँ पे था, मैंने वहाँ से हटा के यहाँ पे मूव कर दिया है। और यहाँ पे एक ये प्रॉपर अपना गराज सेटअप कर दिया अपने ट्रैक्टर्स वगैरह के लिए और गाड़ियों के लिए और जितनी भी अटैचमेंट है उनके लिए। और ग्रीन हाउस मैंने सारे वहाँ पे पहुँचा दिए जो FIELD मैंने नया परचेज किया था। और बाकी यहाँ पे पूरा मैंने जो है GRASS वगैरह लगा दिया है, अपने डॉगी का हाउस वहाँ सामने बना दिया है और बेकरी वगैरह यहाँ मूव कर दिए हैं। तो ये ऊपर से एरियल व्यू हो गया। बाकी मैं पास से दिखाता हूँ कि अब चीज़ें कैसी लग रही है यहाँ पे जो है प्रॉपर प्लेस होने के बाद। तो ये अपना फ्रंट से व्यू अपने FARM हाउस का। और बाकी ये सारे ट्रीज मैंने यहाँ पे नए ऐड किए हैं, यहाँ पे लाइटें नई ऐड की हैं, ये यहाँ पे पूरी प्रॉपर हैज लगाई है अपने FARM हाउस को सेपरेट करने के लिए। और सामने अपना डॉगी घूम रहा है और यहाँ पे घास लगाई है प्रॉपर तरीके से। और एक बार डॉगी के पास चलते हैं और ये पूरी जगह मैंने डॉगी के लिए बनाई है, तो डॉगी यहाँ पे आराम से घूम रहा है। और डॉगी का मैंने जो है घर यहाँ पे प्लेस कर दिया है, तो अब इसके लिए सेपरेट जगह है यहाँ पे। और ये प्रॉपर मैंने हैज वगैरह लगा रखी है और एक लाइट भी लगा रखी है इसके लिए। और बाकी यहाँ पे लाइटें लगाई हैं। और ये अपना FARM हाउस है, तो एक बार FARM हाउस भी दिखा देता हूँ। FARM हाउस वही वाला है जो पहले था। तो इस FARM हाउस में ये गैराज है, यहाँ पे एक गाड़ी इसके अंदर आ सकती है, मतलब जो मैं पिकअप ट्रक कर रहा हूँ वो मैं इसके अंदर पार्क कर सकता हूँ। और बाकी जितने भी ट्रक्स वगैरह, TRACTOR वगैरह और जितनी भी अटैचमेंट है सब मैं यहाँ पे पार्क कर सकता हूँ। और ये गैराज काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो इसमें काफ़ी सारे TRACTOR और अपनी अटैचमेंट और ट्रक और जितनी मशीन मैं यूज़ कर रहा हूँ सब आ सकती हैं। कुछ तो मैं यहाँ ले भी आया हूँ और कुछ अभी जो है सामने वहीं पर खड़ी हुई हैं, तो वो मुझे अभी लेके आनी है। और बाकी यहाँ से जो है इधर मैंने लाइटें लगा दी है नीचे और ये प्रॉपर घास की जो है CUTTING वगैरह प्रॉपर कर रखी है। और इधर से जो है अपने ग्रीन हाउस यहाँ मूव कर दिए हैं। तो पहले यहाँ पे KHET था, इसको मैंने हटा के यहाँ पे ग्रीन हाउस के लिए बना दिया है। बाकी ये ग्रीन हाउस मैंने फिर से स्टार्ट नहीं किया है, तो इनमें भी पानी देना है। बाकी ये जगह ही मैंने रिजर्व रख ली है कि इसके बाद जो है बड़े वाला COW BARN लगाऊंगा, HORSE BARN लगाऊंगा, वो सब यहाँ पे लगा लेंगे। और सामने ट्रीज वगैरह लगाए हैं और ये मैंने यहाँ पे नई लुक दी है, मतलब ये एरिया मैंने थोड़ा सेपरेट कर दिया है बाकी अपने FARM के एरिया से।
तो यहाँ पे जो है मैंने ये अलग ही लेवल बना दिया है। तो ये नीचे जो एरिया है, ये सारा अपने ग्रीन हाउस का, COW BARN का और HORSE BARN का हो जाएगा और ये ऊपर का एरिया सेपरेट हो जाएगा। और बाकी ये ट्रीज भी मैंने यहाँ पे लगा दिए हैं काफ़ी सारे। और बाकी जब से मैंने यहाँ पे नई लोकेशन पे FARM हाउस बनाया, तब से हिरन यहाँ पे अंदर आके घूमने लग गए हैं और ये काफ़ी सारे यहीं घूमते रहते हैं, जैसे ये अभी घूम रहे हैं। और यहाँ से ये रास्ता जाता है अपने प्रोडक्शन वाले एरिया की तरफ। तो मैंने प्रोडक्शन के लिए एक एरिया अलग से बना दिया है, जहाँ पे प्रोडक्शन वाली जो भी चीज़ें हैं, मतलब बेकरी, डेयरी या कुछ भी प्रोडक्शन के लिए मैं लगाऊंगा, वो सारे मैं सामने ही लगाऊंगा। तो उसको एक्सेस करने के लिए यहाँ से FARM हाउस से गेट है और गेट से निकलते ही दो एरिया आते हैं। तो एक रास्ता तो ये जाता है अपने जो है COW BARN वाले एरिया में, मतलब जिसमें COW BARN बाद में बनाने वाला हूँ, अभी ग्रीन हाउस बना रखे हैं। और एक रास्ता जाता है यहाँ पे इधर की साइड, जहाँ पे अपने पुराने COW BARN वगैरह लगे हुए हैं। और ये रास्ता यहाँ से डायरेक्ट भी आता है। तो यहाँ से ये COW BARN पुराना लगा हुआ है, उधर वो PIG BARN लगा हुआ है। और यहाँ पे मैंने इस शीप्स के लिए भी BARN बना दिया अलग से। और बाकी जो साइलो पहले यहाँ पे थे सामने, उनको मैंने मूव करके इधर यहाँ पे कर दिया है। तो यहाँ से ये साइलो में थोड़ा आसान रहेगा, क्योंकि यहाँ से अपना FARM भी यहाँ पे है, अपने ट्रैक्टर्स भी यहाँ पे है, ट्रक्स भी यहाँ पे है, और साइलो भी मैंने यहीं प्लेस कर दिया है। बाकी एक लाइट मैंने यहाँ पे लगा दी है। और यहाँ पे जो आवाज़ आ रही है, ये वेदर फोरकास्ट के लिए मैंने एक इक्विपमेंट लगाया है, उसकी आ रही है, जो मैं अभी थोड़ी देर में दिखाऊंगा। तो यहाँ पे भी मैंने प्रॉपर घास वगैरह लगा दिया है। और इस एरिया से जब मैं यहाँ पे जाऊँगा तो यहाँ पे मैं पहुँच जाऊँगा अपनी डेयरी पे। तो ये रही अपनी डेयरी, और डेयरी के लिए काफ़ी सारा एरिया है। तो पहले डेयरी वहाँ बाहर थी, तो उसको मैंने मूव करके यहाँ पे कर दिया है। और उसके साथ में ही यहाँ पे अपनी बेकरी, तो ये है अपनी बेकरी। तो अपनी बेकरी भी प्रॉपर हो गया है और इनके लिए भी एक प्रॉपर रास्ता है। तो यहाँ से एक प्रॉपर रास्ता जाता है। तो ये वाला रास्ता प्रॉपर प्रोडक्शन के लिए है। अभी यहाँ पे काफ़ी सारी जगह है, तो यहाँ पे भी कुछ और प्रोडक्शन के लिए मुझे लगाना होगा। जैसे मेरे को बाद में शुगर प्रोसेसिंग यूनिट लगानी है या ग्रेप प्रोसेसिंग यूनिट लगानी है, तो वो मैं यहाँ पे लगा सकता हूँ, यहाँ पे लगा सकता हूँ, और आगे तक सारी जगह खाली है तो कहीं भी लगा सकता हूँ। और ये रास्ता सीधा रोड से आया कनेक्ट हो जाएगा। बाकी अपना चिकन कूप मैंने यहीं पे छोड़ दिया है, इसको अभी बाद में मूव करेंगे। और अपनी जो सुपर मार्ट है वो भी यहाँ पे है। और सुपर मार्ट को मैंने यहाँ पे इसलिए छोड़ा है क्योंकि सुपर मार्ट रोड के पास होना चाहिए, ताकि कस्टमर वगैरह आए तो ये रोड के पास ही हो। बाकी इसको यहाँ पे अभी थोड़ा सा साफ करना है और प्रॉपर घास वगैरह यहाँ लगानी है। और यहाँ पे भी जो है प्रॉपर जो है डेकोरेशन के आइटम लगाए जाएंगे, लाइटें वगैरह। और ये अपने यहाँ पे कुछ मशीन्स रह गई हैं, यहाँ खड़ी हैं। और ये यहाँ वुल वगैरह है, तो ये भी मेरे को सेल करनी है अभी। और वैसे तो मैंने यहाँ से काफ़ी हद तक साफ़ कर दिया है। बस ये अपना जो है पावर वॉशर है, इसको लेके जाना है, अपनी घास काटिंग मशीन को लेके जाना है। और बाकी ये अपना पुरानी जगह है जहाँ पे जो अपना पुराना FARM था, तो ये वाली गाड़ी भी अभी मैं वहाँ पहुँचाता हूँ। और इस वाले गेट का, इस वाले गेट को रहने देंगे, इस वाले गेट को मैं इस साइड से एक्सेस के लिए रखने वाला हूँ कि जब मेरे को इधर रोड से एक्सेस करना होगा तो इस वाले गेट का यूज़ करेंगे। और बाकी जो उधर ये खाली जगह है इसको मैं बंद कर दूंगा। बाकी ये सारे व्हीकल्स भी गैराज में पहुँचाने हैं, तो HARVESTER को पहुँचाना शुरू करते हैं। और HARVESTER के मेरे पास दो हेडर थे, तो एक तो ये कोन वाला जो मैंने लगा रखा है और एक वीट वाला जो पीछे लगा हुआ है। तो उसको ले जाने के लिए पीछे ये TROLLEY टाइप की थी, उससे मैंने हेडर को रख लिया है और हेडर को पीछे अटैच कर लिया है। तो दोनों हेडर मैं एक साथ ले जा सकता हूँ। और अभी इसको ले जाने के लिए यहाँ से काफ़ी जगह है, पहले यहाँ बीच में साइलो था तो जगह काफ़ी कम पड़ रही थी, तो अब यहाँ से काफ़ी ओपन है।
तो ये अपना नए वाला गैराज इतना बड़ा है कि मैं सीधा का सीधा इसमें HARVESTER ऐसे ले जाके ऐसे ही छोड़ सकता हूँ। तो मैं सोच रहा हूँ थोड़ा इसको घुमा के खड़ा कर दूँ ऐसे, बाद में निकालने में इसको आसानी रहेगी। तो इसको यहाँ छोड़ते हैं। और बाकी मैंने इस नए वाले गैराज में अपना इलेक्ट्रिक TRACTOR का चार्जिंग स्टेशन भी लगवा लिया है। तो ये रहा अपना इलेक्ट्रिक TRACTOR का चार्जिंग स्टेशन। तो जो अपना इलेक्ट्रिक TRACTOR है उसको मैं यहाँ पे लाके पार्क कर सकता हूँ और यहाँ पे चार्ज कर सकता हूँ। और जो उसका पहले वाला चार्जिंग स्टेशन था वो बाहर खुले में था, तो खुले में थोड़ा बारिश वारिश का इशू रहता है कि बारिश के टाइम पे चार्जिंग वार्जिंग में इशू हो सकता है, तो इसलिए मैं इसको भी अंदर लगवा लिया। अपना इलेक्ट्रिक TRACTOR यहाँ खड़ा हुआ है और बाकी एक TRACTOR यहाँ खड़ा हुआ है। और ये बेल्स मैं वहाँ से उठा के ले आया था क्योंकि ये COW BARN में डालने के लिए चाहिए। अपने मिक्सर वगैरह भी सारे इस साइड ही आ गए हैं, तो अपने जो बाकी व्हीकल्स हैं उनको भी लेके आते हैं यहाँ पे। तो अभी अपने पास एक पिकअप एसयूवी तो है और एक पिकअप एसयूवी मैं आज और परचेस करने वाला हूँ। तो अभी पहले इन सब व्हीकल्स को अंदर पहुँचाते हैं गैराज के अंदर और फिर एक पिकअप एसयूवी और परचेस करते हैं। तो अपनी ये वाली पिकअप एसयूवी है, पहले इसको पहुँचाता हूँ मैं अंदर। और अभी तो तीन चार TRACTOR और लेके जाने हैं यहाँ से। चलो उसको यहाँ पार्क कर देते हैं। और ये सही लग रही है, उसके साथ में एक ही जगह मैंने और छोड़ दिया। तो अभी जो अपना नई पिकअप एसयूवी आने वाली है उसको यहाँ खड़ा कर देंगे। और बाकी हिरन यहाँ पे भी आ गया, तो दो हिरन ये घूम रहे हैं और हिरन के छोटे छोटे बच्चे हैं ये, तो अपना डॉगी इनको कुछ नहीं कहता है वैसे, तो इसलिए यहाँ पे घूमते रहते हैं। तो मैंने जो है काफ़ी सारी शीप्स भी परचेज कर ली हैं। ये शायद थर्टी फाइव के आसपास शीप है और ये तीन अलग अलग तरह की शीप है, तो इनसे अलग अलग कलर की वुल मिल जाएगी मेरे को। और बाकी COW तो अपनी यहाँ पे है ही, और COW का खाने का भी देखना अभी, इनका खाना थोड़ा बहुत तो है वैसे, तो इनको एक बार टीएमआर बना के और डालना पड़ेगा अभी। और अभी मैंने जो है काफ़ी जगहों पे ज़मीन तो लेवल कर दिया है, मतलब जैसे यहाँ पे ऊंची नीची है इसको भी मैं लेवल कर दूंगा। और पहले अपने COW BARN का जो रैम था वो भी ऊंचा नीचा था, वो भी मैंने काफ़ी हद तक लेवल कर दिया है। और बाकी नीचे ज़मीन को लेवल करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है और काफ़ी ज़्यादा मुश्किल भी है ज़मीन को लेवल करना। तो इधर मैंने जो घास लगाई है अपने FARM हाउस के सामने, यहाँ पे भी ज़मीन को लेवल करना काफ़ी ज़्यादा टफ पड़ा और काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा मुझे ज़मीन को लेवल करने में। और ये अपना टीएमआर वाला है तो इसको भी फिलहाल जाके अंदर पार्क ही कर देते हैं। जब काउस के लिए टीएमआर बना रहा होगा तब इस मिक्सर का यूज़ कर लेंगे। और बाकी यहाँ पे एक अटैचमेंट और रह जाएगी और एक अपना एक चार्जिंग स्टेशन यहाँ से हटाना है मेरे को, तो इसको तो मैं वापस जो है रिटर्न कर दूंगा क्योंकि मैंने वहाँ पे अपना नया वाला चार्जिंग स्टेशन लगवा लिया है और एक चार्जिंग स्टेशन काफ़ी है। या फिर इसको भी छोड़ सकते हैं यहाँ पे कि बाद में TRACTOR कभी इधर चार्ज करना होगा तो यहाँ पे चार्ज कर लेंगे।
One hour later.
तो अभी ऑलमोस्ट सारे अटैचमेंट तो मैंने लाके यहाँ पे पार्क कर दिए हैं और अपने पास काफ़ी सारी मशीन्स है वैसे। अभी ये इकट्ठी एक जगह खड़ी हुई है तो पता चल रहा है कि जो है कितनी सारी हैं। और पहले जगह जगह FARM पे मशीन्स फैली हुई थी और बाहर खुले में भी खड़ी हुई थी, तो जो है प्रॉपर पार्किंग भी नहीं थी उनके लिए। अब प्रॉपर पार्किंग में रहेंगी तो पता रहेगा कौन कौन सी मशीन्स है।
और बाकी एक ये वाली रह गई है स्लरी वाली, और ये तो घास काटने वाली प्रो जो है सेटअप है, इसको तो ऐसे कैसे ले जाकर पार्क कर देता हूँ। इसमें जो है TRACTOR है, आगे घास काटने के लिए मशीन है, और पीछे घास को कलेक्ट करने के लिए TROLLEY जुड़ी हुई है। तो इसको तो सीधा ऐसे ले जाके पार्क कर देंगे। और बाकी इसके अलावा अपनी मेन गाड़ी तो रहती है, जो है महिंद्रा रिट्रीवर वन थाउज़ेंड जो मैं लेके आया था, और जो ऑलमोस्ट छोटा हाथी है मतलब किसी भी बड़े से बड़ी चीज़ को ईजिली खींच लेती है। तो इसको भी यहाँ पार्क कर देते हैं शेड के अंदर तो आ ही गया है। अब एक बार महिंद्रा रिट्रीवर लेके आता हूँ, और जो स्लरी टैंकर लेके आना है वो महिंद्रा रिट्रीवर के साथ अटैच करके लेके आते हैं। तो ये अपनी महिंद्रा रिट्रीवर, और ये मैंने लास्ट टाइम के बाद यूज़ नहीं किया, मतलब उसको एक बार KHET में यूज़ किया था लाइम स्प्रेड करने के लिए, उसके बाद इसे आज यूज़ कर रहे हैं। और इसकी अभी टेस्टिंग भी करनी है कि कितना हैवी से हैवी लोड ये खींच पाती है। तो अभी स्लरी टैंकर वैसे काफ़ी ज़्यादा हैवी है कि लास्ट टाइम अपना जो TRACTOR है वो भी इसको नहीं खींच पाया था, और मुझे बड़े वाला TRACTOR यूज़ करना पड़ा था। तो अब देखते हैं ये इसको खींच पाएगी या नहीं खींच पाएगी। और ये खींच पाई तो मतलब ये अपने छोटे वाले TRACTOR से तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। अटैच तो हो गई, बस ये थोड़ा सा इसको हिला पाई है, इसको खींच नहीं पा रही। थोड़ा सा ट्राई करते हैं एक दो बार। और ये वैसे भी स्लरी टैंकर काफ़ी ज़्यादा हैवी है, और अभी इसमें फिफ्टीन थाउजेंड लीटर स्लरी भी है, तो इसका वेट काफ़ी ज़्यादा हो रखा है। बट ये इसको हिला पा रही है, मतलब इसमें पावर तो काफ़ी अच्छी खासी है। बट ये कि स्लरी टैंकर इतना हैवी है कि अपना बड़े वाले TRACTOR को भी लोड पड़ता है इसको खींचने में, तो इसको तो शायद नहीं खींच पाएगी है ना, नहीं इसको नहीं खींच पाएगी। बाकी अपना स्लरी टैंकर हल्का सा बस मूव हुआ है, तो कोई बात नहीं, इस गाड़ी को पहले पार्क करके आते हैं और दूसरा TRACTOR लेके आता हूँ, वही इसको खींच पाएगा। वैसे देखने में तो काफ़ी ज़्यादा सही लगती है, कॉम्पैक्ट भी है और पावरफुल भी है। बाकी इसको अभी किसी और चीज़ में लगाए टेस्टिंग करेंगे। स्लरी टैंकर तो काफ़ी ज़्यादा हैवी है, तो उसमें तो इसको जो है चलना ही नहीं था, मुझे पता था, क्योंकि उसको तो मेरा बड़ा TRACTOR भी फेल हो चुका है एक बार। तो बाकी अभी उसको लाने के लिए ये वाला अपना बड़ा TRACTOR खड़ा हुआ है, जिसमें आठ टायर हैं पूरे के पूरे, तो चार टायर पीछे हैं, चार आगे हैं। इसको ले चलते हैं और पहले इन बेल्स को ज़रा अनलोड कर दूँ। और ये जो अपने पीछे बेल्स के लोडिंग के लिए TROLLY है, इसको भी जो है अंदर पार्क कर दूंगा। तो यहाँ पहले बेल्स को अनलोड कर देता हूँ यहीं पे, क्योंकि यहीं पे यूज़ करने वाला है, यहीं पे मैं टीएमआर बना लूँगा इन बेल्स से। तो ये तो बेल्स अनलोड कर दी, और अभी तो सिर्फ छः बेल्स हैं ये, और बाकी कुछ बेल्स बाद में परचेस करके लानी पड़ेगी जब टीएमआर बनाना होगा। इसको यहाँ पे अंदर पार्क कर दिया, और बाकी TRACTOR के निकलने के लिए जगह थोड़ी सी कम बची है, और यहाँ पे आगे ही मशीन खड़ी है। रुको रुको, थोड़ा रिवर्स करके निकालना पड़ेगा। वैसे तो TRACTOR धक्का दे के भी निकल जाएगा इसको आराम से। हाँ तो ये काफ़ी पावरफुल है। और नहीं, इसको धक्का ही नहीं था, HARVESTER को काफ़ी ज़्यादा हैवी है। इधर से थोड़ा लेफ्ट करके निकाल लेते हैं। बस अब लेके आता हूँ वहाँ से स्लरी टैंकर को।
तो ये TRACTOR वैसे तो काफ़ी पावरफुल है और अभी इसे चला के भी देख लेते हैं, ये तो खींच लेगा इजीली। हाँ इसने खींच लिया क्योंकि इसमें ग्रिप भी अच्छी है, आठ आठ टायर लगे हुए हैं और पावर भी अच्छी खासी है। बाकी इस TRACTOR पे भी थोड़ा लोड तो पड़ ही रहा है। बाकी यहाँ तो स्लोप है, यहाँ पे इतना फ़र्क पता नहीं चलेगा। तो स्लरी टैंकर को तो मैंने यहाँ पे पार्क कर दिया है। बाकी मैंने अभी ध्यान दिया कि स्लरी टैंकर में इतना ज़्यादा वेट है कि इसके टायर की हालत क्या हो रही है। टायर इसका बिल्कुल नीचे दब रखा है और पीछे काफ़ी ज़्यादा वेट होता है, पीछे वाला टायर इसका जो है दब रखा है, आगे वाला फिर भी ठीक है क्योंकि इसमें स्लरी भरी हुई है काफ़ी सारी अभी। बाकी इस TRACTOR को यहीं पे छोड़ते हैं क्योंकि अभी तो मैं सारा सामान ले ही आया। अब बस शायद एक घास काटने वाली मशीन है वो लेके आनी है, वो ले आता हूँ। और बाकी इलेक्ट्रिक TRACTOR वहाँ खड़ा हुआ है उसको भी अभी लेके ही आते हैं। इसको मैं ले ही चलता हूँ अंदर, इसको चार्जिंग को भी लगा ही देता हूँ आज। तो इलेक्ट्रिक TRACTOR इतना छोटा है कि इतनी कम जगह में भी ईजिली निकल गया। और इसको चार्जिंग पे लगाना है तो इसको उसके पास जाके पार्क करना पड़ेगा अपने चार्जिंग स्टेशन के। तो उसकी चार्जिंग स्टार्ट हो गई है, यहाँ पे लाइट जल गई है, मतलब ये चार्ज होना स्टार्ट हो गया है। तो उसको पास लाके पार्क करना होता है, उसकी चार्जिंग शुरू हो जाती है। बाकी ये वाला ट्रक बाहर खड़ा हुआ है तो उसको बाहर ही रहने देते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लंबा है और उसको रिवर्स करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है और ये रिवर्स करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। और वैसे इसको मेरे को अभी यूज़ में भी लेना है, मतलब अभी जाकर पानी भी लेके आना है, तो इसको यहीं पे रहने देते हैं। और अभी अपनी घास काटने वाली मशीन को ला के यहाँ पे रख देता हूँ। और वैसे और कोई मशीन तो यहाँ पे रही नहीं, ना कोई व्हीकल रहा है, सब मैं यहाँ से ले ही गया। बाकी ये सब सामान तो यहीं पड़े रहना है क्योंकि ये सब सेल करना है। और बस इसको मैं बाद में मूव करूँगा क्योंकि अभी इजीली ऐसे मूव होगा नहीं, तो इसको बाद में देखेंगे। और इसको ले चलते हैं। और इसको तो मुझे पैदल पैदल जाना पड़ेगा, तो ये ठीक है, ये हल्की है, इसमें छोटा इंजन लगा हुआ है, अपने आप चलती है, तो कोई इसमें इतना धक्का नहीं लगाना पड़ता। तो इसको लेके चलते हैं पैदल पैदल सामने वहाँ तक, और इसको इस वाले रास्ते से ले चलते हैं एक बार ना। और वैसे यहाँ की घास भी काफ़ी बड़ी हो रही है तो उसको भी मैं काटूंगा अभी बाद में, इधर से लेके चलते हैं इसको। तो ये डॉगी यहाँ पे खुले में घूम रहा है, वैसे तो मैंने गेट लगा रखे हैं बट इसको मैं घूमे देता हूँ बाहर यहाँ पे, क्योंकि ये सिर्फ अपने FARM में घूमता है, बाहर कहीं जाता नहीं है। अब बस ये यहाँ पे आ गया, क्योंकि यहाँ पे भी इसलिए आ गया कि इधर से मैं आ रहा था तो ये सामने से देख के इधर से आ गया। तो उस पीछे से हमारी ट्रेन गई है तो ट्रेन की लाइन भी पास में ही है। और बाद में जब अपना बिजनेस थोड़ा बड़ा हो जाएगा और ज़्यादा सामान भेजना होगा सेल करने के लिए, तो तब मैं ट्रेन में जो है रख के भेज सकता हूँ। और यहाँ पे स्लोप अच्छा खासा है तो उसको आराम से उतारते हैं यहाँ से, ठीक है। बाकी इसको मैं यहीं छोड़ देता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे घास काटने के लिए चाहिए, तो इसको यहीं पे पार्क कर देता हूँ।
ठीक है यहाँ पे। और बाकी जो मैं स्टार्टिंग में बता रहा था तो ये मैंने यहाँ पे एक डिवाइस लगवाई है और ये वेदर फोरकास्ट के लिए है। तो इससे जो है एग्जैक्टली वेदर का पता चल जाता है मतलब कब बारिश होने वाली है, कब मौसम ख़राब होने वाला है, और वो मेरे को यहाँ मेन्यू में दिख जाता है। तो यहाँ पे जैसे मेरे को दिख रहा है विंड स्पीड और डायरेक्शन और अभी करंटली टेम्परेचर कितना है, बाकी यहाँ पे टेम्परेचर कितने रहने वाला है, मैक्सिमम कितना रहेगा, मिनिमम कितना रहेगा, और यहाँ पे जो है बारिश हो सकती है और इस दिन जो है सनी इस दिन बारिश नहीं होगी। और टेम्परेचर दिसंबर में माइनस एट तक चला जाता है, तो मैंने अभी ध्यान दिया। तो करंटली अभी सितंबर चल रहा है गेम में, और जब दिसंबर आएगा तो माइनस एट मतलब यहाँ स्नो भी पड़ने वाली है दिसंबर में। बाकी इसके बाउल में खाना डालता हूँ, तो एक मिनट इसको बुला लेते हैं, इधर आ चल। इसके बाउल में खाना डालते हैं क्योंकि इसने खाना नहीं खाया काफ़ी देर से, तो इसका बाउल वैसे खाली ही होगा, हाँ खाली है, तो इसमें भी खाना डाल देते हैं। आ रहा है भाग के, तो वो भूखा था इसलिए खाना डालते ही भागता हुआ आ रहा है। हाँ इसको काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही थी, तो खाना डालते ही खाना खाने के लिए आ गया। खाया इसने थोड़ा सा ही है, तो ये थोड़ा थोड़ा करके खाता है और घूमता रहता है। बाकी एक बार भी चलते हैं शॉप पे और वहाँ से मैं जो है नई वाली पिकअप एसयूवी परचेज कर लेता हूँ। और शॉप पे मुझे पैदल ही जाना पड़ेगा क्योंकि वहाँ से पिकअप एसयूवी लेके आनी है। और शॉप का जो है FARM पे डिलीवरी वाला एक ऑप्शन भी होता है, बट वो अभी काम नहीं कर रहा है। मतलब मैंने ट्राई किया था तो उसमें कुछ ग्लिच है अभी, तो गेम उसके चक्कर में क्रैश हो रहा था, इसलिए मेरे को अभी कुछ टाइम के लिए शॉप पे जाके ही लेके आना पड़ेगा। बाकी बाद में जब वो ऑप्शन सही से काम करने लगेगा तब मैं जो है उसको एक्टिवेट कर लूँगा, तो फिर जो है बार बार शॉप पे नहीं आना पड़ेगा और जितना भी सामान मैं शॉप से परचेस करूँगा अपने FARM पे डायरेक्टली डिलीवर हो जाएगा। तो अभी शॉप पे पहुँच गए और देख लेते हैं अपनी नई वाली पिकअप एसयूवी। तो ये वाली है नई वाली पिकअप एसयूवी जो मैं परचेस करने वाला हूँ, और ये फोर्टी फाइव थाउजेंड यूरो की है और लीज पे कॉस्ट करेगी सिर्फ twenty two hundred ninety five euro. तो इसको लीज पे ही लेंगे क्योंकि अभी बैलेंस भी देखना है, काफ़ी सारी चीज़ें और भी लगानी है। और वैसे तो काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट आ रहा है डेयरी से भी और बाकी ग्रीन हाउस से भी, बट फिर भी इसको लीज पे ही ले लेते हैं और बाकी बाद में होगा तो उसको कन्वर्ट करके जो है परचेज कर लेंगे। और बाकी इसका कलर मेरे को दूसरा देखना पड़ेगा, कलर इसका ले लेते हैं। तो कलर इसका क्रिम्सन रेड देखते हैं, क्रिम्सन रेड भी यार ठीक लग रहा है वैसे तो, एक बार और कोई ट्राई कर लेते हैं। जेट ब्लैक देख लेते हैं, तो जेट ब्लैक नहीं, जेट ब्लैक से अच्छा तो जो है क्रिम्सन रेड ही लग रहा है। और बाकी इसको वाइट में देखें तो वाइट में तो पहले से थी तो वाइट में इतनी खास नहीं लग रही, बाकी ये वाला कलर भी इतना खास नहीं लग रहा, तो रेड ही कर लेते हैं। तो इसका रेड कलर ले लेते हैं और बाकी इसके व्हील्स वगैरह का कलर मैं चेंज कर सकता हूँ। तो इसके लिए जेट ब्लैक देख लेते हैं। जेट ब्लैक में थोड़े से ज़्यादा शाइनी लग रहे हैं। एक काम करता हूँ, दूसरा एक ब्लैक भी है, तो ये ऑनिक्स ब्लैक है, हाँ ये ठीक लग रहा है। तो ये रेड विद ऑनिक्स ब्लैक ना ये बढ़िया लग रही है, इसको ले लेते हैं लीज पे।
तो ये आ गई अपनी गाड़ी और ये बढ़िया एकदम मस्त लग रही है देखने में। और ये रेड कलर काफ़ी सही लग रहा है इसका। और इसमें फ़ायदा ये है कि जो अपनी पहले वाली है उसमें जो है फाइव सीट नहीं है, उसमें सिर्फ टू सीटर है और बाकी पीछे खुला हुआ है, उसमें प्रॉपर फाइव सीट है तो उसका केबिन बड़ा है और ये देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। एक बार इसका इंटीरियर भी देख लेते हैं। तो इंटीरियर भी इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और सामने टच स्क्रीन लगी हुई है और ये कंट्रोल्स वगैरह काफ़ी सही है और ये ऑटोमेटिक है यहाँ। और बाकी पीछे का स्पेस भी बिल्कुल बढ़िया है एकदम। और बाकी यहाँ पे विंडोज़ के कंट्रोल वगैरह दे रखे हैं और उसके स्टीयरिंग पे भी कंट्रोल है। तो इसको अंदर से चला के देखते हैं। बाकी अंदर जो है आवाज़ तो काफ़ी कम आ रही है इंजन की और पहले वाली गाड़ी में थोड़ी आवाज़ अंदर आती है। अब एक बार बाहर से देख लेते हैं इसको और लग तो काफ़ी ज़्यादा सही रही है देखने में। अभी उस गाड़ी के साथ में पार्क करके देख लेता हूँ कि दोनों में से कौन सी बेटर लगेगी अगर साथ में खड़ी करेंगे तो। और ये गाड़ी फोर बाई फोर है तो ऐसे ऊंचे नीचे में भी कोई इशू नहीं है, ईजिली आराम से हर जगह से निकल जाएगी। और ये गाड़ी की पार्किंग तो सामने अपने घर में भी है, पर इसको एक बार अपनी पुराने वाले एसयूवी के साथ पार्क करते हैं और उसके बाद देखते हैं। और बाद में अगर जगह कम पड़ेगी तो मैं एक गाड़ी को जो है अपने घर वाली पार्किंग के अंदर भी पार्क कर दूंगा। तो ये भी अपनी सारी गाड़ियाँ और ये दो तो पिकअप एसयूवी हैं, तो इसमें से ये दोनों को देख लेते हैं। तो वैसे तो ये भी अच्छी लगती है, बट ये थोड़ी नीची है, इससे ये वाली ऊंची है। और ये प्रॉपर जो है फाइव सीटर है, ये टू सीटर है। बाकी ये वाली थोड़ी मेरे को अच्छी लगी, इसके इंटीरियर भी अच्छे हैं। और बाकी इसके भी इंटीरियर ऐसी बात नहीं है, इसके इंटीरियर भी ठीक है, बट इसके इंटीरियर थोड़े ज़्यादा प्रीमियम लग रहे हैं। और बाकी दोनों में से कौन सी गाड़ी अच्छी लगी, रेड वाली या वाइट वाली, कमेंट करके बताना। तो वो वाली गाड़ी मेनली ज़्यादा यूज़ करेंगे, जिस गाड़ी के लिए ज़्यादा कमेंट आएंगे उस गाड़ी को ज़्यादा यूज़ में लेंगे। और बाकी वैसे मुझे पर्सनली ये रेड वाली ज़्यादा अच्छी लग रही है। वैसे तो मेरी पर्सनली फेवरेट महिंद्रा रिट्रीवर है, बट जब एसयूवी की बात है तो दोनों में से कोई एक चूज़ करनी पड़ेगी। बाकी ये वाला FARM हाउस अपना पहले वहाँ लगा हुआ था, तो उसके यहाँ पे साइड में एक छोटा सा कैनोपी टाइप की लगी हुई थी और यहाँ पे कुछ चेयर्स और टेबल्स रखे हुए थे। बट जब मैं इसको मूव किया तो वो चेयर्स और टेबल बाद में आए ही नहीं। तो अब उनका भी देखना पड़ेगा कि वो वापस कैसे आएंगे, क्योंकि वो काफ़ी सही लगते थे यहाँ पे। और बाकी यहाँ पे ये ट्रीज वगैरह मैंने नए लगाए हैं और ये लाइटें लगाई हैं यहाँ पे, और ये लाइटें रात को ऑन हो जाएंगी। और एक TRACTOR तो अपना यहाँ पे खड़ा हुआ है, तो इस TRACTOR को भी ज़रा अंदर पहुँचा देते हैं। चलो इस वाले TRACTOR को भी कर दिया पार्क यहाँ पे। तो अभी यहाँ पे अपने सारे व्हीकल जितने भी हैं और सारे अटैचमेंट हैं वो आ चुके हैं, एक्सेप्ट एक के, मतलब अपना ट्रक नहीं आया और ट्रक के पीछे जो WATER टैंकर लगा है वो नहीं आया, क्योंकि उसको यहाँ पे लाने के लिए अभी जगह भी नहीं बची है। वो है भी इतना लंबा, उसको रिवर्स करने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, तो उसको तो बाहर ही छोड़ देते हैं। बाकी उसके अलावा यहाँ पे सारे आ चुके हैं। बाकी भी काम काफ़ी सारा रहता है, तो अभी जो है काफ़ी सारी मुझे फिनिशिंग थोड़ी सी करनी है। जैसे यहाँ पे ये मैंने थोड़ा सा लेवल किया है, इसमें थोड़ा फिनिशिंग रहती है, ये करनी है। काफ़ी सारे ट्रीज लगाने हैं, इधर भी जो है ट्रीज लगाने हैं, क्योंकि अभी काफ़ी ज़्यादा खाली खाली लग रहा है। अभी सिर्फ GRASS लगी हुई है, यहाँ पे ट्रीज भी लगाएंगे और यहाँ पे ट्रीज की प्रॉपर एक लाइन बनाऊंगा मैं। और अभी वो वाला KHET मुझे परचेज करना है, क्योंकि वो KHET अभी मेरे पास नहीं है। और उस KHET को परचेज करूँगा तो मैं वहाँ पे भी बाउंड्री कर दूंगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे तो बाउंड्री बाहर वहाँ तक कर दी है, बट उसके आगे मैं कर नहीं पा रहा क्योंकि वो वाला KHET अभी अपने पास नहीं है। जब वो वाला KHET आ जाएगा उसके बाद पूरी बाउंड्री अपने FARM की हो जाएगी, वहाँ से घुमा के मैं उस रोड से लेके और पूरा इस वाली बाउंड्री में यहाँ तक मिला दूंगा। तो अभी आज के लिए फिर इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।